ब्रीफ ravana कोड, संक्षिप्त रावण संहिता, Hindi tips. एक, प्रातःकाल किसी मंदिर में पांच लाल फूल हनुमान जी को चढ़ाने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। दो, तुलसी के पौधे में जल अर्पित करने से मनोकामना पूर्ण हो जाती है। तीन, रविवार को पुष्य नक्षत्र काल में सफेद आक मदार की जड़ लाकर उससे गणेश जी की प्रतिमा बनाएं। चार, लाल कनेर के पुष्प, चंदन आदि से पूजा करके गणेश जी के बीज मंत्र का जप करें। खीर का भोग लगाकर प्रसाद ग्रहण करें, मनोकामना अवश्य पूरी होगी। फाइव, प्रातःकाल पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाकर प्रार्थना करने से मनोकामना शीघ्र पूर्ण होती है। छह, लाल वस्त्र में जटायुक्त नारियल बांध दें। अपनी मनोकामना पूरी करने की प्रार्थना करते हुए उसे नदी में प्रवाहित करें। इससे मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। सात, बरगद के पत्ते पर अपनी मनोकामना लिखकर किसी नदी में प्रवाहित करें। इससे मनोकामना शीघ्र पूर्ण हो जाती है। आठ, प्रातः बेलपत्र पर सफेद चंदन का टीका लगाएं। फिर अपनी मनोकामना पूर्ण होने की प्रार्थना करते हुए उस बेलपत्र को शिवलिंग पर चढ़ा दें। इससे मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। सर्वभावशामक उपाय। नौ, नियमित रूप से सात शनिवार सायंकाल पीपल की जड़ में जल चढ़ाएं। इससे अस्त्र शस्त्र का भय नहीं रहता है। सूर्य की पूजा करके सूर्य को जल चढ़ाएं। इससे सभी प्रकार के अनिष्टों का भय समाप्त हो जाता है। प्रातः काल लौंग डालकर सरसों के तेल का दीपक जलाएं। उसे किसी निर्जन स्थान में रख दें। इससे सभी प्रकार के भय दूर हो जाएंगे। दस, सगे यशव रत्न को चांदी के लाकेट में गले में पहने। इससे किसी से भय नहीं लगेगा। आश्लेषा नक्षत्र में आंवले की जड़ उखाड़ लें, उसे दाहिने हाथ में पहने। इससे सभी प्रकार का भय समाप्त हो जाता है। रविवार को पुष्य नक्षत्र काल में आक मदार की जड़ उखाड़ लें, उसे दाहिने हाथ में पहनने से जंगली पशुओं और अग्नि का भय नहीं।